Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके कलर को फेयर बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपके चेहरे के जितने भी पिंपल्स के दाग हैं वो दूर हो जाएं, साथ में आप चाहते हैं आपके चेहरे पे जितनी भी झुर्रियां हैं, झाइयां हैं वो भी दूर हो जाएं, कलर को फेयर बनाना चाहते हैं, झाइयों की प्रॉब्लम से परेशान हैं उसे ठीक करना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपके चेहरे पे फेशियल जैसा ग्लो आ जाए, तो इस remedy को ट्राई कर लीजिए। बहुत अच्छी remedy है। इसे लगाने से आपके चेहरे पे बहुत अच्छा निखार आएगा। साथ में जितनी भी प्रॉब्लम है आपके चेहरे पे, झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, तो वो भी दूर होने वाले हैं। साथ में आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो बहुत अच्छी remedy है, ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इस remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है आलू का रस। आलू को अच्छे से धो करके, छील करके, उसको ग्रेट करके रस निकाल लीजिए। तीन चम्मच मैंने यहाँ पे आलू का रस लिया है। आलू का रस जो है हमारे चेहरे पे ब्लीच का काम करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, झाइयों को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। उसके बाद आपको लेना है कच्चा दूध। तो यहाँ पे मैं कच्चा दूध ले रही हूँ। अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं है तो इसे आप ठंडा रख दीजिए फ्रिज में, गर्म दूध को। और गर्म दूध को फ्रिज में रखेंगे तो ठंडा होने के बाद आप तीन चम्मच इसमें दूध ले सकते हैं या फिर दो चम्मच ले लें। तो आपको क्या करना है, दूध जो है ना ठंडा होने के बाद ले लेना है या फिर कच्चा ले लेना है। दूध जो है ना हमारे चेहरे पे जितनी भी झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, उन्हें दूर करता है। जितनी भी गंदगी होती है हमारे चेहरे पे उसे निकाल देता है, कलर को फेयर बनाता है। तो आपको कच्चे दूध को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद लेना है आपको लेमन का रस। लेमन का रस जो है चार से पाँच बूंद मैं यहाँ पे ले रही हूँ। लेमन के अंदर विटामिन सी होता है, ये हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। लेकिन अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, लेमन सूट नहीं करता है, तो इसकी जगह आप टमाटर का रस भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच बेसन। तो बेसन जो है हमारे कलर को फेयर बनाता है, झाइयों को दूर करता है, हमारी स्किन पे बहुत अच्छा निखार लाता है। तो बेसन सबके घर में मिल जाता है, आपको बेसन ले लेना है एक चम्मच। उसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल लिया है। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल है तो आप वो भी ले सकते हैं एक चम्मच। तो एलोवेरा जेल लेना बहुत ज़रूरी है। एलोवेरा जेल हमारे चेहरे पे जितनी भी झुर्रियाँ होती हैं उन्हें दूर करेगा, कलर को फेयर बनाएगा, झाइयों को दूर करेगा। उसके बाद यहाँ पे ले रही हूँ आधा चम्मच कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल जो है ना हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप जो बालों में ऑयल लगाते हैं वो वाला नहीं लेना है, आप या तो पतंजलि का ले लीजिए या फिर डाबर का ले लीजिए। आधा चम्मच कोकोनट ऑयल ले लीजिए। और कोकोनट ऑयल जो है हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा है ये हम सब जानते हैं।
तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब आप अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ क्रीम की तरह ये फेस पैक बन जाएगा। अगर आपको पतला लगे तो इसके अंदर थोड़ा सा बेसन और डाल सकते हैं। बहुत अच्छा फेस पैक बनता है। आपको इसे हफ्ते में तीन से चार बार लगाना है। अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए तो हफ्ते में तीन से चार बार ज़रूर लगाएं। इससे आपकी स्किन पे बहुत गजब का निखार आएगा, फेशियल जैसा ग्लो आएगा। साथ में आपके चेहरे पे झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, वो भी दूर हो जाएंगे। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं रहेगा। अगर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, सेंसिटिव है तो आप इस remedy को ट्राई कीजिएगा, लगाइएगा ज़रूर। इसे लगाने से एक बार में ही आपके चेहरे पे फ़र्क आने वाला है। तो चलिए देखते हैं इस remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वाला फेस पैक नहाने से पहले लगाना है। तो आपको क्या करना है, फेस को अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद ये वाला फेस पैक आपको लगा लेना है। अच्छे से पूरे चेहरे पे लगाना है। जो बच जाए उसे आप गर्दन पे भी लगा सकते हैं, हाथों पे भी लगा सकते हैं। अच्छे से पूरे चेहरे पे लगा लें। अगर आपकी गर्दन काली है तो वहाँ पे भी लगाएं। लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। अच्छे से लगा के पंद्रह से बीस मिनट तक रखें। उसके बाद ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें। जैसे अब नहाने जा रहे हैं तो आप नहाकर भी आ जाएं। तो इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा, एक गज़ब का निखार आने वाला है। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने वाली है। जितनी भी गंदगी है आपके चेहरे से निकल जाएगी। आपका कलर जो है ना वो भी फेयर होगा, आपकी स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा टाइट होगी। तो आप भी इस remedy को ट्राई कीजिएगा। हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार ज़रूर लगाएं अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए तो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।